हेलो एवरिवन वेल्कम बैक टू मैं चैनल कलरफुल थ्रेट्स फ्रेंड्स आज में आपके लेके आई हूं शॉल का एक बहुत ही खुबसूरत सा पैटर्ण आप देख सकते हैं कितनी प्यारी और कितनी लंबी शॉल बनी हुई है यह यह पूरी शॉल नेटिंग पे बनी है और आज मैं आपके लिए इसी डिजाइन को बताऊंगी कि इस शॉल कौनसे डिजाइन पड़ी हूई है और बहुत ही प्यारी खुबसूरत सॉल लगती है और इसका पूइंट यह है है फ्रेंड्स की यह सॉल बहुत बनके रेडी हो जाती है यह जो डिजाइन इसमें यह य चल्दी बनके डिजाइन रेड़ी होती है, यह डिजाइन आप अगर चाहें तो जैकेट में भी डाल सकते हैं, यह तुटना त्विजाइन के बताया हुआ है अपने एक वीडियो में, बहुत ही प्यारी और बहुत ही खुबसूरा सॉल है, इस सॉल में इस तरीके के टोटल 20 पड़े हुए है और यह आठ नंबर से बनी है यह पूरी शॉल और इसकी जो टोटल चौड़ाई है यह 34 इंच के आसपास है यह काफी पुरानी सॉल बनी हुई है तो यह पूरा सॉल का लुक दे रही है अगर आप इसको इस टोल के टाइप का बनाना चाहते हैं तो इस टोल क इसे डाल सकती है और सब आप से पूछेंगे कि यह आपने कैसे बनाई है या फिर आपने कहां से खरीदी है इसमें फ्रेंट से शॉल में जिन्हों ने भी बनाया है इसमें नीचे की कोई जहलड नहीं बनी हुई है यह सिंपल देखेगा इसमें यह वाला पैटन कुरूश् जिसमें मैंने इसको पूरी डिजाइन बनाना बताया है और यह शॉल कुरूश्यर से बनी हुई है और इसमें मैंने इसका नीचे का देखेगा यह जहलर और प्लस इसका कॉर्णर की इस तरह से आपको इसकी साइड्स बनानी है वह बताया है इसमें जो साइड्स बनी हुई वह सेम ही बनी हुई है, जो मैंने इसमे बताई है गर आप इस तरीके की साइट और नीचे की जालर बनाना चाहते हैं तो आप इस वाले वीडियो को देखके बना सकते हैं पुरी श sacred बनाने के बाद बनाने के बाद आप यह वीडियो देखए behavior और इस तरीके का आप इस दूर description box में दे दूंगी वहां से जाकि आप इस शॉल का वीडियो देख सकते हैं सो फ्रेंट्स आई होप आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा कर थोड़ा भी अच्छा लग रहा हो तो प्लीज एक लाइक कर दीजे लाइक करना नहीं भूलिएगा फ्रेंट्स आप लोग ला बना रखी है तो अगर आप किसी भी तरीकी का वीडियो देखना चाहते हैं नीटिंग से रिलेटेड या कुरुष्या से रिलेटेड होली आ रही है तो अगर आप थाल पोस या तूरन बनाना चाहते हैं तो भी आप मेरे चैनल पर जाके प्लेलिस चेक कर लिजे मैंने कि मर्टिपल में फंदे डालके आपको दो उसमें एट कर लेना है मैंने इसमें 20 पैटन बनाए हैं इस तरीके के तो 240 फंदे मैंने इसमें डाले थे अगर आपको 15 पैटन के बनानी है तो आप उसको 15 इंटू 12 मींस 15 को 12 से गुणा कर लिजे जित्ते भी फंदे आ रहे हैं उतने फंदे डाले प्लस उसमें दो फंदे और एट कर लिजे तो यह पैटन आपका आपके शॉल में बिलकुल फिट हो जाएगा यहां मैंने कुछ फंदे अपने इसमें डाल रखे हैं तो जैसे मैं आपको इसमें पैटन बताओंगी आपको सेम पैटन अपने पूरे इसमें स्टार्ट होता है इसी को रिपीट करते हुए आपको अपने पूरे शॉल को रेडी करना है बहुत एक उपसूरत शॉल है बहुत अच्छा लुग देती है तो यहां मैंने बारा के मर्टिपल में फंदे डालके उसमें दो एट कर लिए हैं आप भी बारा के saucy noda पेन चार पांच पांच वंदे सीथे एक फंदा उल्टा द हागा पिछे एक फंदा सीथा फिर से धा का आगए एक फंदा उल्टा इस तरह एक उल्टा एक सीदा और 9 यहां पैसी देकर निया 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, दागे को आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा, दागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर से दागा आगे, एक फंदा उल्टा, अगेन नौ फंदे सीधे बिनेंगे, ये दूसरा पैटर्न है, दूसरी कली है, ये पहली कली में हमने नौ फंदे बिन लिये, अब ये दूसरी कली कली नौ फंदे, अगेन एक फंदा उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, और बागी के फंदे सीधे, रॉंग सलाई पूरी उल्टी बिननी है, तो ये जो रॉंग सलाई है, इसे पूरा उल्टा बुन लें, और राइटर्न है, ये हमारी थर्ड रो है, तो पहला फंदा वैसे ही उतार लेंगे, दागे को पीछे करेंगे, और शुरुवात के चार फंदे, वन, टू, थ्री, तीन फंदे, ये हमने सीधे बिन लिया, ये देखेगा, ये उल्टा फंदा है, तो उल्टे फंदे के बगल वाले जो दो हैं, इन्हें हमें आपस में, दो का एक कर देना है, इस तरह से फंदो को उठाएंगे, आगे से बुनते हुए, जब हम दाइने साथ फंदा को दो का एक करते हैं, तो आगे से बुनते हैं, और जब बाइंक साइट का करेंगे, तो पीछे की तरफ से बुनेंगे, ये जो उल धागा आगे है और फंदा बीच में मारा सीधा है तो आगे से ही इसमें जाली डाल देंगे एक जाली और हमें डालनी है यहां पर उल्टा फंदा है उल्टे फंदे पर जब डाली डालते हैं तो फंदे को पीछे की तरफ ही रहने देते हैं और इसमें एक उल्टा बुन लेते तो इस तरीके से हमने सीधे के दोनों तरफ एक-एक जाली डाल दी और अब यहां पर हमें फिर से अब फंदे को घटा देना है तो अभी यह वाला फंदा हमें इस साइड पर पलटना है इस साइड पर हमें दो का एक करना है तो इन्हें हम पीछे से करेंगे यह देखे और बीच के सारे फंदे जो साथ फंदे बचेंगे वन टू त्री फोर फाइव पांच फंदे हमने सीधे बिल लिए और यहां पर देखेगा उल्टा उल्टे के जजब बगल वाले फंदे ही हमें दो के एक करने तो यह फंदा हमारा उल्टा है इसके बगल में दो क pattern ही है तो इन्हें दो का एक ऊच्प लेना है अगें हमें राइट साइड पर करना है तो हम इधर से करेंगे उपर की तरफ से ने दो फंदों का एक पंदा कर लिया स्पर जाली बिर दालने है मैं दागा को आगे ही रहने देंगे और विस्तवे फंधे फंदे पर जाली डा साइट पे फंदे को दो का एक करना है तो इसे पीछे की तरफ करेंगे तो यह वाला जो आपका बीच वाला हिस्सा है जब आप थोड़ा सा बनाएंगे तो यह साफ दिखने लगेगा तो इस बीच वाले हिस्से को हमें दोनों फंदे पलटके इसमें कली बनाने तो एक बार इ पीच के फंदे बुनेंगे, तीन, चार, और ये पांच, पांच फंदे बिन लिए, उल्टे के बगल के दो ही फंदे बचे हैं, इन्हें फिर से हमें दो का एक करना है, राइट साइट की तरफ करना है, तो उपर की तरफ से कर लेंगे, दो फंदे एक में बिन लिए, एक उल् जालेंगे दागा पीछे ही रखेंगे उल्टे पे जालेंगे उल्टे पे जालेंगे उल्टे पेले सेफ आपके फृर्स् ट्रो में ही जो हमारी थर्डर में फ़र्स टाइम हॽ जब जाली डालेंगे तभ पढ़ेगी उसके बाद सारी जाले Morocco सीधे पर यह फन गी Genau फ्रंट साइड पर आएंगे रॉंग साइड पर यहां पर देखेगा बाकी की बिनने के बाद यह जाली वाला फंदा है तो इस जाली वाले फंदे को जो उल्टे पर जाली पड़ी है इसे इस तरह से उठाएंगे पीछे की तरफ से और उल्टा ही बुन लेंगे और अब यह वाला जो हमारा फंदा है इसे भी उल्टा ही बुन लेंगे यह सीधे पर जाली है तो यह सिंपल बुन ली जाएगी और अगें तो इस तरह से हमारी दो जालियां बनके रेड़ी हो गई एक इस साइड और एक इस साइड तो जाली वाले फंदे का ध्यान दीजेगा जाली वाले फंदे को पीछे की तरफ से उठा के बुनना जाएगा जो हमारा उल्टी वाली उल्टे फंदे पे जो जाली पड़ी है और अब यह हमारी फिफ्ट रो है फिफ्ट रो में वैसे ही पहले फंदे को उल्टा बुन लेंगे एक और यह दो दो फंदे हमने सीधे बुन लिये और यह फंदा मारा देखीगा उल्टा वाला है तो इसके बगल के दो फंदे हमें घटा देने है वैसे ही लेफ्ट साइड पे राइट साइड पे घुमाना है इसे तो उपर की तरब से करेंगे उल्टा फंदा उल्टा ही बुन लेंगे और ये जो जाली वाले फंदे अब हमारे बढ़ेंगे उन्हें सीधा बिना जाएगा जाली हमेशा ये जो बीच वाला सीधा फंदा आ रहा है इसमें ही पड़ेगी तो अगेन इस सीधे वाले फंदे पे जाली डाल देंगे दो जालियां एक साथ डालनी है इस बार ये फंदा भी हमारा सीधा है क्योंकि उल्टा फंदा हमारा इधर की तरफ शिफ्ट हो चुका है सीधे फंदे पे जाली डालने के लिए आपको धागे को आगे करना होगा और इस पे एक जाली डाल देंगे उल्टे फंदे को simple उल्टा बेन लेंगे और अब इसे हमें left side की तरफ मोडते हुए घटा देना है तो दोनों फंदों को पीछे से सीधा बुल लेंगे और एक फंदा घट जाएगा ये देखिए उसके बाद बीच के फंदों को सीधा बुलेंगे और जो उल्टे के बगल वा जाले दो फंदे हमें एक फंदा इसमें से कम कर देना है तो दो का एक कर देंगे उपर की तरफ से अगे उल्टा फंदा उल्टा बुना जाएगा सीधा जाली वाला फंदा सीधा और फिर से जो बीच वाला सीधा फंदा आ रहा है जाली आपको साफ समझ में आएगी तो इस इन दो फंदो को हमें घटाते हुए लेफ्ट साइड पे मोड़ देना है इसी तरह से continue करना है हमें आगे की रो भी तो ये एक पैटन ये तैयार हो रहा है एक ये और एक ये तीन बारिस में जालिया बन रहे हैं तो इस चीज का ध्यान दीजेगा जो मैं यहां पे बताऊंगी इस वाली प्लेस पे वही continue करना है आपको आगे भी तो इस रो को पूरा ऐसे ही बिन लेंगे रॉंग साइड पूरी बिनते हुए इस तरह से देखेगा अब यह डिजाइन हमारी साफ समझ में आने लगी है जाली के ओपर जाली ही पड़ रही है इधर के फंदे दो दो घट रहे हैं लेप साइड पे इधर से राइट साइड पे तो यह वाली रो भी हमें सेम ऐसे ही बिननी है जैसे हमने इसके पिछली वा न रह जाए तो जैसे आप यह रो बुनेंगे इसके बाद वाली भी वैसे ही बिननी है फिर से यह दो फंदे उल्टे के बगल वाले ही दो फंदे आपको एक करने हैं एक बार राइट साइड पर एक बार लेफ्ट साइड पर फिर से यहां पर उल्टा फंदा उल्टा बुन तो एक जाली डालेंगे और तुरंत ही इसमें दूसरी जाली डाल देंगे यह भी जाली डाल दी उल्टे फंदे को हुई उल्टा बुनेंगे दागे को पीछे करेंगे और अगेन दो फंदो को एक कर देंगे लेफ्ट साइड पे पीछे की तरब से और फिर से जो फंदे और अब इन दो फंदो को हमें एक कर देना है इसी तरह से कंटिन्यू करते हुए इस पूरी रो को भी ओवर करना है जाली के ओपर जाली उल्टी के ओपर उल्टा बनाना है और फंदो को घटाते हुए रो पूरी ओवर करेंगे और पीछे वाली रो पूरी उल्टी बिनते हु और अब नाइन्थ रो में देखेगा क्या करना है उल्टा फंदा पहला फंदा है वैसे ही बुन ले अब यह दो ही फंदे यहां पर बचे हैं तो इन्हें भी आपस में दो का एक कर देंगे उल्टा फंदा उल्टा बुनेंगे और अगें जो सीधे फंदे बीच के सीधे हो रहे हैं जाली वाले फंदे उन्हें सीधा करते हुए बीच वाले सीधे फंदे पर वैसे ही दो जाली डाल देंगे जैसे हर बार डालते हैं यह देखेगा कितनी क्लीन जालियां देखने में लग रही है यह एक जाली और दो जाली दो जलिया डालनी अब इस तरह से आपकी जो कली नीचे एक उल्टे एक सीधे और एक उल्टे से स्टार्ट हुई थी अब उसमें देखेगा बीच में फंदे आपके 1,2,3,4,5,6,7,8,9 9 फंदे वैसे ही बढ़ गए है यहां पे पहले हमने 9 फंदे से स्टार्ट किया था अब वो 9 फंदे शिफ्ट हो के इस पॉ 원ट에 आ गए है तो इस तरीके से एक जैसे ही एक कली घटेगी दूसरी कली में फंदे बढ़ जाएंगे यहाँ पे अब आपके पास तीन फंदे ही बचे हैं तो अब इसमें हमें चोटी बना लेनी है तो चोटी बनाने के लिए क्या करेंगे बीच वाले फंदे को आगे की तरफ से आगे करेंगे और आगे वाले को पीछे कर देंगे यह देखिए बीच वाला फंदा है इसे हम आगे शिफ्ट कर लेंगे और अब इन तीन फंदों को एक साथ बिनेंगे तीन फंदे एक साथ बिन लें यह तीनों फंदे इक करके इन में फंदों को अगर आप उतार देंगे तो अराम से उतर जाएंगे अगर आप तीनों फंदे एक साथ उतार पा रहे हैं तो तीनों फंदे उतार दें ये देखे तीन फंदों का एक हो गया और इस तरीके की एक चोटी बन केस में रेडी हो गई अगेन उल्टा फंदा उल्टा ही बुनेंगे बीच के जो सीधे फंदे हुए हैं उन्हें सीधा ही बुनना है ये सीधा बुनेंगे जाली के ओपर जाली डालेंगे और यहां के जो तीन फंदे आपके पास हैं इन तीनों में एक चोटी बना देनी है इसी तरह से पूरा पैटर्न रिपीट करना है रॉंग साइट पूरी उल्टी बननी है और 11 तंबर रोपे हमें फ्रंट साइट पे आना है चोटी बनाना एक बर और देखने कैसे बनानी है यह बीच वाले फंदे को आपको सलाई में उठाना है आगे वाले फंदे को गिराते हुए इसे लेफ्ट हैंड वाली सलाई में उठा ले और बीच वाले फंदे को आगे की तरफ शिफ्ट कर दे और इन तीनों को इन तीनों फंदों को पीछे की तरफ से उल्टा बुल ले एक साथ अगर आप तीनों फंदे नहीं निकाल पा रहे हैं तो एक एक करके या दो करके फंदों को निकाल सकते हैं यह देखेगा दो फंदा मैंने निकाला और जो यह तीसरा फंदा है इसे भी उता नौ फंदे हो गए हैं नौ फंदे अब यहां पर शिफ्ट हो गए और बीच में यह जो फंदे हमने घटाए हैं हर बार यहां पर एक उल्टा एक सीधा और एक उल्टा हो गया है तो अब नई डिजाइन हमें यहां से बनानी है जहां पर एक उल्टा एक सीधा और एक उल्टा है क्योंकि हमने यहां से जो start किया था वह एक उल्टा एक सीधा और एक उल्टा से start किया था तो सेम पैटर्न को अब इसमें फिर से repeat करना है पहला फंदा हमें as it is वैसे ही उतार लेना है और अब जो फंदे यहां पे देखीगा यह वाला हमारा एक उल्टा एक सीधा है तो यहां पे एक जाली बना लें तो यह जाली हमेशा सीधे वाले फंदे पे बनेगी तो इस वाले बिलकुल side में है आपके फास एक ही फंदा बचा है तो आप एक जाली ही बनाएं और यह दो फंदे अब हमारे left side की तरफ घट जाएंगे तो इन्हें left side की तरफ घटाने के लिए पीछे से घटाना होगा यह इस तरह से पीछे की तरफ घटा लेंगे बीच के बाकी फंदे सीधे बुने जाएंगे यह इस पैटर्ण के फंदे जो नौ फंदे हुए हैं उन्हें हमें सेम वर्क वही करना है जो हमने नीचे के इन नौ फंदों में किया था यह देखेगा इस तरीके से यह कर लिया अब यह उल्टा फंदा है इसके बगल के दो एक तरफ का left side जाएगा और एक तरफ का right side ये right side की तरफ जाएगा तो इसमें नीचे की तरफ से फंदो को इस तरह से घटा लेंगे उल्टे फंदे को उल्टा बुन लेंगे और सीधे फंदे पे सेम वैसे ही जाली डाल देंगे जैसे हमने पहली जाली डाली थी पहली जाली क पीछे की तरफ ही रखेंगे और इस तरह से पीछे से यह कुल्टबंदा बिन देंगे अगे कि यहाँ पर हमैं दोफंदे घता लेने हैं यह हमने लेफ्ट साइड पते घताना है तो पीछे की तरह से घताएंगे राइट साइड की तरह का रहाण पर से घटाएंगे तो इस तरह से continue करते हुए इस पूरी रोग को over करेंगे और इस वाले end पे देखिएगा left hand side वाले end पे जो उल्टा फंदा है उसमें उल्टा बुन लेंगे और जाली इस सीधे फंदे पर डाल देंगे last में तो एक जाली इसमें उल्टे पर ही डाल देंगे एक साइट पहले जाली पढ़ जाएगी और एक साइट जाली फंदे के बाद में पढ़ेगी जो फंदा एक बच्चा हुआ है उसे सीधा ही बुनते हुए wrong side पूरी उल्टी उल्टी बिनेंगे और again right side पर आएँगे ये देखिए अब डिजाइन हमारी दूसरी वाली जो य करते जाएंगे फंदों को यहां पर जब तक कि यह कली पूरी बंदा हो जाएं जैसा कि इसमें देखिएगा आप देख सकते हैं इस वाले point पे हैं हम लो यहां से हमने दूसरा pattern start कर दिया है और एक एक करके फंदे को घटाते हुए इधर घटाते जाएंगे और इधर फंद करेंगे उल्टा फंदा उल्टा ही बुन लेंगे यह एक फंदा सीधा हमारा बढ़ जाएगा और यह वाला जो फंदा नीचे से सीधा आ रहा है इस पे हमें जाली बना लेनी है दागे को आगे करेंगे और इसमें एक जाली बना लेंगे उल्टे फंदे को उल्टा ही बुन कि बोने जाएंगे और इधर केיים फंदे हमें उपर से घटाने ऐं यह देकिगा उटे फंदे के ऊधर वाले 2 फंदें कि इन्हें हमें उपर की तरफ से घटाना है यों कि राइट साइट के फंदे हैं अगेन उटे फंदे पर इम्टरा जाली वाला फंदा सीधा वाली पर पर आपको जाली बनानी है ला पर बना दूरंती एक जाली और बना लेंगे सेम पारर को करेंगे तो इस रो को भी पूरा ऐसे ही बिनेंगे wrong side भी पूरी वैसे ही बिनेंगे same pattern को जो हमने repeat किया है तीसरी जाली भी हमें ऐसे ही डालनी है यह हम दूसरी जाली यहां पर डाल रहे हैं मैंने दूसरी जाली डाली है इसमें 3rd जाली भी हमें इसी तरीके से डालनी है और जैसे ही हम 3rd जाली डालेंगे उसके बाद हमारे पास सिर्फिस में 1, 2, 3 3 फंदे यी बचे रह जाएंगे और उसके बाद फिर हमें चोटी बना देनी है तो ये वाली रोबिन ले इसके बाद बिन ले और उसके बाद फिर एक जाली और डाल दें और फोर जाली में अगेन वैसे ही चोटी बनाएंगे यह देखे इस तरह से यह पूरा पैटर्मन के रेडी है और अब यहां पर हमारे पास तीन फंदे ही बचे हैं और अब यह इस पूरी कली को बनाने के लिए लाश्ट रो है तो अब इसमें पहला फंदा वैसे ही उल्टा बिन लेंगे और इसमें जो सीधा फंदा है जाली वाले जो फंदे बढ़ रहे हैं इसमें उसे वैसे ही सीधा कर देंगे यह देखेगा तीन फंदे हमारे चार फंदे हो गए यह एक फंदा और इसमें जाली बना लेंगे तो टुटले फंदे हमारे साइड वाले पूरे हो गए उल्टा फंदा उल्टा ही बुन लेंगे और अब अगेन यह वाला जो लास्ट स्टेप है इसमें हमें फिर से वैसे ह चोटी बना देने है तो बीच वाले फंदे को उठाते हुए आगे करेंगे और आगे वाला ट्रप पंज़धा पांचे कर लेंगे, और इन तीनों फंदों को तीन फंदे एक साथ बिनने हैं तो तीनों फंदों को पीछे की तरब से उल्टा बुन लेंगे तो पहले दो फंदे या एक फंदे उतार लें और फिर बात के फंदे को उतार लें तो इस तरह से अगर आप उतारेंगे तो आसानी से आपके फंदे उ यहाँ पर बीच फंदे में जो जाली वाले फंदे आपके सीधे बन रहे हैं उन्हें सीधा बनाए है जो बीच वाली डो dengan आ रहे हैं इस तरह में इस तरह से पैटरन कंप्लीट हो गया यह देखिएगा एक पूरा पैटरन एक पूरी कली हमारी इस तरह से यह यह पूरी कली complete हो गई यहां से एक कली complete हुई तूसरी कली का pattern अब 9 फंदे यहां shift हो गए अब यहां से आपको जालियां बनाने स्टार्ट करना है जालियां बनाते ही हुए जब यह इधर के फंदे घट जाएंगे फिर इसके उपर बनेगी तो सेम ही pattern को आपको repeat करते जाना ह हैं और इसी तरह से एक क्यों पर एक back to back ही बनती गई है एक बर इधर से शुरू होंगी फिर इधर से फिर इधर से फिर इधर से तो इस तरीके से बनाते जाएं और अपने पूरी शॉल में इस पूरे pattern को apply कर लें बहुत ही खुबसूरत और बहुत ही जल्दी बनने वाला pattern है friends I hope आपको मेरा यह design अच्छा लगा होगा थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज एक लाइक कर दीजिया अगर अभी तक नहीं किया है तो मिलोंगी कुछ नए ideas के साथ अपने next video में तब तक के लिए bye bye thank you and have a nice day